हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? तो दोस्तों, आजकल अभी बच्चे जो काफ़ी समय से स्किल की तैयारी कर रहे हैं तो ज़रा थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे हैं बच्चे अभी भी, क्योंकि लगभग दो तीन महीने उनको कोचिंग करते हुए हो गए हैं और कुछ ऐसे थे जो बिल्कुल फ्रेशर थे, तो स्पीड तो रिदम तो नहीं पकड़ पाए बेचारे अभी तक वो, पहले तो रिदम ही पकड़ना होगा, फिर स्पीड मेंटेन करनी होगी, तो ये सब थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है। लेकिन बच्चों यहाँ पर ऐसे में बहुत बड़ी दुविधा का बात यह है बच्चों के लिए कि कहाँ तक जा सकती है मेरिट। जैसे कि एक बच्चे का ही हमारे पास एक मैसेज यहाँ पर है जो आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर कि उनके जो है कट ऑफ से 11.5 मार्क्स ज़्यादा हैं, तो स्किल कर रहा हूँ मैं, फाइनल माने की उम्मीद है या नहीं। इसी तरह के बहुत सारे बच्चे हमारे हैं जो डाउटफुल हैं अभी भी, जिनके बहुत ही कम मार्क्स ज़्यादा हैं, मतलब अपने कट ऑफ से अगर देखा जाए तो दो चार नंबर ज़्यादा ही हैं सिर्फ। तो ऐसे में वो बड़े डाउटफुल हैं कि वो स्किल की तैयारी करें या ना करें। तो आज की इसी दुविधा के लिए मैं आपसे आज मिलने आया हूँ, आपसे बात करने आया हूँ, जिससे कि हम लोग इस पर चर्चा कर सकें। और दोस्तों 2019 और 20 दोनों के वैकेंसीज को हम लोग कंपेयर करेंगे और अंदाज़ा हम लोग बताएंगे आपको कि कितना आपका कट ऑफ जा सकता है, जिससे कि आप लोगों को एक उम्मीद सी बन जाए कि मुझे स्किल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। जैसे कि इनके 10 या 11 नंबर ज़्यादा हैं अपने रिजल्ट से, हालांकि ये इनफ है। अगर मैं इन्हीं की बात करूँ सबसे पहले तो ये इनफ है। क्यों इनफ है? 2019 में अगर मैं बात करूं, ये ग्रेड डी के लिए इनफ है। 2019 की अगर हम लोग बात करें यूआर कैटेगरी से तो 134 पर आपकी गई है मेरिट और आपका जो है 145 तक सिलेक्शन हो जाना चाहिए फाइनल स्किल के बाद। स्किल के बाद की हालत बता रहा हूँ। तो यहाँ 11 नंबर का ही अंतर है। और अब हम लोग हैं 2020 में। 2020 में और 2019 में एक बहुत बड़ा अंतर ही आ चुका है। मैं एक प्लेन पेज ले लूँ। 2019 में और 2020 में सबसे बड़ा जो अंतर है वो ये है कि नंबर ऑफ वैकेंसीज थोड़ी सी ज़्यादा है यहाँ पर, थोड़ी सी नहीं मैं लगभग डबल कहूँगा। तो यहाँ ये प्लस पॉइंट है आपके लिए। तो ऐसे में अगर आपके 10-11 नंबर ज़्यादा हैं तो आपको स्किल डेफिनेटली करना चाहिए। ना केवल इनको, जिसके भी यूआर कैटेगरी में और ओबीसी कैटेगरी में, यूआर कैटेगरी में और ओबीसी कैटेगरी में अगर आपके 10 प्लस मार्क्स हैं कट ऑफ से, तो आप Skill Prepare कीजिए। ईश्वर ने चाहा तो आपको एक अच्छी खबर ही सुनने को मिलेगी। यस बच्चों, मेरी बातों से ज़रा भी कोई डिमोटिवेट ना हो। अगर आपके इससे थोड़े से कम नंबर भी हैं तो वो भी स्किल तैयार करते रहें। देखिए, होने को कुछ भी हो सकता है। मेरे को देखिए, मैं कोई ओनली ऐसा व्यक्ति नहीं हूँ कि केवल यूट्यूब पर वीडियो बनाऊँ और चला जाऊँ। मैं पिछले 12 साल से लगातार पढ़ा रहा हूँ। स्टेनो के बच्चे सबसे ज़्यादा हमारे पास पढ़ते हैं, सबसे ज़्यादा सिलेक्शन स्टेनो के हमारे पास से हैं। ऐसे ऐसे बच्चे भी हमारे यहाँ से गए हैं जो कट ऑफ से सिर्फ 2 या 3 नंबर ज़्यादा अपनी जॉब लेके गए हैं। यस, 2018 में, 16 में ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने कट ऑफ से सिर्फ 2 या 3 नंबर फालतू नंबर पर ही इस, अपनी जॉब लेके गए हैं ओबीसी कैटेगरी से।
तो ऐसा कोई एक एग्जाम्पल नहीं, मेरे पास बहुत सारे एग्जाम्पल ऐसे मेरे पास में है। लेकिन आज थोड़ा सा हाईटेक होता जा रहा है, बच्चे अवेयर होते जा रहे हैं, मार्क्स बढ़ते जा रहे हैं एग्जाम्स में, वो दौर कुछ और था, ये दौर कुछ और है। तो यहाँ मैं इसलिए कम से कम टेन मार्क्स प्लस करते हुए चल रहा हूँ आपके। यस, बाकी कैटेगरी वाइज सबका अलग अलग है, ऐसा नहीं कि मतलब सबके टेन मार्क्स इसमें ऐड हो जाए। मैं यूआर और ओबीसी की बात कर रहा हूँ फिलहाल यहाँ पे, ठीक है बच्चों। तो यहाँ सबका अलग अलग फंक्शन है, सबको अलग अलग रिक्वायरमेंट है। मैं यहाँ आपको लेके चलता हूँ आपके रिजल्ट पर, रिजल्ट पर नहीं, नंबर ऑफ वैकेंसीज पर जो 2019 और 20 में आपकी आई हैं, उन पर हम लोग एक बार ज़रा ध्यान डाल लें कितनी कितनी वैकेंसी हैं। मैं इस समय ऑफिशियल साइट पर हूँ स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की, और यहाँ से मैं इस साइट को ओपन कर रहा हूँ। यहाँ से हम लोग चलते हैं कैंडिडेट कॉर्नर में, और कैंडिडेट कॉर्नर में जाने के बाद में आप लोग चेक करते हैं यहाँ से टेंटेटिव वैकेंसीज। ये टेंटेटिव है बच्चों, और यहाँ पर हम लोग चलते हैं अपना स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और डी। यहाँ पर हमारा पहला खुल रहा है 2020, बाद में खुल रहा है 2019। 2019 की ही पहले वैकेंसी का जायजा ले लेते हैं कि कितनी वैकेंसीज रही थी उस समय पर। तो 2000 यहाँ पर बात करें तो 26 वैकेंसी थी ग्रेड सी की टोटल, और अगर और वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर आपकी टोटल जो वैकेंसी थी वो वैकेंसी थी हमारी यहाँ पर टोटल ग्रेड डी में चार सौ इक्यावन। तो ये आपकी चार सौ इक्यावन प्लस छब्बीस वैकेंसी हमारे पास थी यहाँ पर टोटल। तो यहाँ लगभग चार सौ पचहत्तर सतहत्तर के आसपास वीडियो ओ सॉरी वैकेंसीज हैं जो 2019 में थी। अब अगर ये हालात हम 2020 की बात करें, अब 2020 की तरफ चलते हैं हम लोग, तो यहाँ हालात कुछ और हैं बच्चों। अब 2020 में यहाँ पर वैकेंसीज जो हैं इस बार 85 तो हैं आपकी यहाँ पर सी में, और डी की अगर बात करूँ तो यहाँ पर डी में जो वैकेंसीज हैं वो हैं आपकी सात सौ सत्तावन। तो सात सौ सत्तावन प्लस एट्टी सेवन, तो यहाँ पर आपके लगभग 850 प्लस वैकेंसी है, और ये बढ़ भी सकती हैं। वहाँ 475 के आसपास थी, तो डबल है लगभग वैकेंसी। वैकेंसी बहुत ज़्यादा है यहाँ, इसलिए आपके जो मार्क्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा मायने रखते हैं आपके सिलेक्शन के लिए। इसलिए मैं आपसे बोल रहा था बच्चों के सिलेक्शन करते रहिएगा, क्योंकि बहुत ज़रूरी है कि आपका मेहनत ज़रूरी है बच्चों यहाँ पे। यस, तैयारी आपकी जैसी होगी वैसे ही आपका रिजल्ट होगा। अब बहुत सारे बच्चे हताश हैं फिर भी कि सर मेरे दो मार्क्स ज़्यादा हैं या तीन मार्क्स ज़्यादा हैं या चार मार्क्स ज़्यादा हैं। देखिए अब इतने कम मार्क्स पे तो सिलेक्शन होना नामुमकिन सी बात है बिल्कुल। यस, अगर आपकी कैटेगरी ही कुछ ओ एच है, बी एच है तो बात अलग है, वहाँ तो आपको बहुत कम पर सिलेक्शन मिलने वाला है। लेकिन अगर आप लोग अच्छी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, क्योंकि आजकल सभी स्टूडेंट अवेयर हो रहे हैं, ऐसा नहीं कि केवल हम लोग जनरल वालों की बात करें या फिर ओबीसी वालों की बात करें, एससी एसटी कैटेगरी के भी बहुत स्टूडेंट जो है फॉर्म भरते हैं। अगर आप लोग 2019 की ही बात करें ग्रेड डी की, तो 2019 में सबसे ज़्यादा स्टूडेंट जो सेलेक्ट हुए थे, स्किल किया क्वालिफाई किया था, वो आपका S C, E W S और यू आर से किया था बच्चों यहाँ पे। तो एस सी के भी एक हज़ार पैंसठ बच्चे थे जिन्होंने अपना you are sorry skill clear किया था। यस, स्किल के लिए क्वालिफाई कर गए थे वो बच्चों, कट ऑफ पास कर गए थे। तो यहाँ पे बहुत ज़रूरी है कि आप लोग अपना रिदम मेंटेन रखें। अगर आपके दो तीन चार मार्क्स ज़्यादा हैं तो आप चाहें तो अपना आगे की तैयारी कर सकते हैं, मतलब स्किल छोड़ सकते हैं, लेकिन मिनिमम कम से कम मैं फिर भी आपको आठ से दस मार्क्स प्लस करते हुए चलने के लिए कहूँगा। हालांकि वो चाहें तो स्किल जारी रख सकते हैं, उसमें कोई बुराई नहीं है बच्चों, क्योंकि मैं चाहूँगा कि आप स्किल जारी रखें, क्योंकि ऐसे मेरे पास बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने एक दो नंबर पर भी ज़्यादा पर अपनी ज्वाइनिंग ली है। तो कल को ये नंबर आपके लिए मतलब आपको बुरा लगे उस बात का कि अगर मैं मेहनत कर लेता तो शायद मेरा सिलेक्शन हो जाता। तो ऐसा ना हो कि आप मेरे कहने पर या किसी और कहने पर अपना स्किल छोड़ें, अपनी तैयारी करते रहें, बादस्तूर लगे रहे हैं, डेफिनेटली कुछ अच्छी खबर सुनने को मिलेगी और जो भी होगा सब आपके लिए होगा, अच्छे के लिए होगा। वो आपकी स्किल की तैयारी अगली बार काम आ जाएगी अगर कुछ पॉजिटिव रिजल्ट सामने नहीं आते हैं तो, लेकिन कम से कम कोई नुकसान आपका यहाँ पे नहीं होगा बच्चों को करने से। ओके दोस्तों, सो लगे रहे अपनी तैयारियों में और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।